Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों फाइनली लंबे समय से चल रहे Same Sex Marriage के विवाद को लेकर Supreme Court का एक बहुत बड़ा फैसला आया है। देखिए यहां पर जो एक्टिविस्ट थे, जो फेवर में थे Same Sex Marriage के लिए, उनके लिए आप एक थोड़ा झटका कह सकते हो, क्योंकि उनका ऐसा सोचना था कि Supreme Court इस बार उनके हक में फैसला सुनाएगा। लेकिन ये आप देख सकते हो, Supreme Court refuses to give marriage equality rights to LGBTQ community in India. तो इसको हम डिटेल से जानेंगे कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। यहां पर आपको समझने की जरूरत है कि टोटल पांच जजों के द्वारा यह फैसला सुनाया गया है, जिसमें आपको काफी डिविजन्स देखने को मिलेगा। तीन दो के मेजॉरिटी से यह फैसला है और कौन-कौन सी चीजें यहां पर सामने निकल कर आई हैं हर एक जज के बयान में आपको बताऊंगा। इससे आपको सारी जो चीजें हैं इस टॉपिक के बारे में क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, आप में से जितने भी लोग यूपीएससी 2024 हो, 25 हो, जो भी तैयारी करना चाहते हैं, अलग-अलग वैलिडिटी के साथ जो बैचेस हैं वो स्टार्ट हो रहे हैं। यहां पर pure English, pure Hindi, English, जो भी आपको लैंग्वेज चाहिए विथ कंप्लीट कोर्स, मतलब प्रीलिम्स, मेंस, Interview, सब कुछ आपको तैयारी कराई जाएगी। Just use the code Ankit live. ये कोड इस्तेमाल करने से आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। हमारे वेबसाइट पर जाइए या फिर ऐप डाउनलोड करके आप इसको ले सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले तो ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या रहा था। देखिए मैं आपको बता दूं, अप्रैल और मई के महीने में इसी साल लगभग दस दिन तक लगातार यहां पर हियरिंग चला था Same Sex Marriage को लेकर। देखो यहां पर एक पर्टिकुलर टर्म्स है, कुछ टर्म्स है वो आपको पता होना चाहिए। जैसे कि अगर हम बात करते हैं हेट्रोसेक्सुअल के बारे में, हेट्रोसेक्सुअल का सिंपल अर्थ यह होता है कि जब एक मेल और फीमेल यहां पर शादी करते हैं, आपस में एक दूसरे को लाइक करते हैं, गर्ल या बॉय, अपोजिट जो जेंडर हम कहते हैं, तो उसको कहा जाता है हेट्रोसेक्सुअल। तो हमारे समाज में अगर आप देखोगे तो हेट्रोसेक्सुअल को एज अ नॉर्मल देखा जाता है, लेकिन बाकी की जो चीजें होती हैं जैसे एलजीबीटीक्यू जितनी भी चीजें आती हैं, लेस्बियन, गे, और वो जितनी भी बाकी चीजें आती हैं उसको समाज जो है अलग तरीके से देखता है। तो यहां पर मेन आर्ग्यूमेंट यही था कि जो Same Sex Marriage होता है, जो बाकी की चीजें हैं उनको लीगली रिकॉग्नाइज किया जाए। और इसी को लेकर दस दिन तक पूरा यहां पर हियरिंग चला था पांच जजों की बेंच के द्वारा। और ये आप देख सकते हो ये पांच जज कौन से हैं, chief justice of India D Y Chandrachud, इसके अलावा यहां पर जो जस्टिस संजय किशन कौल हो गए, justice S Ravindra Bhat, justice Hima Kohli और जस्टिस पी एस नरसिम्हा। मैं आपको इनफैक्ट एक एक करके इन सभी का जो आर्ग्यूमेंट है, जो इन्होंने यहां पर जजमेंट दिया है, वो यहां पर बताऊंगा। लेकिन फाइनली क्या हुआ था कि सारी हियरिंग सुनने के बाद ग्यारह मई को यहां पर जो ऑर्डर है उसको रिजर्व कर लिया गया था, मतलब जो Supreme Court फैसला सुनाने वाला था उसको रिजर्व कर लिया गया था। और फाइनली आज जाकर ये जो फैसला है वो सुनाया गया है। देखिए इसके बारे में बताने से पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको पता होना चाहिए कि यहां पर जो पेटिशनर्स थे उनका क्या आर्ग्यूमेंट था और गवर्नमेंट का क्या आर्ग्यूमेंट था। मतलब जो लोग चाहते थे यहां पर Same Sex Marriage अलाउ किया जाए, इसके लिए आप देख सकते हो यहां पर कई सारे पिटिशंस डाले गए थे, जिसके अंदर मुकुल रोहतगी हो गए, अभिषेक मनु सिंघवी, कई सारे आपको एडवोकेट देखने को मिलेंगे। उन सभी ने यहां पर यह आर्ग्यूमेंट दिया था Supreme Court के अंदर। जब ये 10 दिन तक पूरा हियरिंग चला था उस समय आप देख सकते हो उनका यह कहना था कि L G B T Q I A, देखो बहुत सारे इनफैक्ट जो प्लस साइन है ना, जो अलग-अलग प्रकार की जो चीजें होती हैं वो सारी चीजें इसके अंदर इंक्लूड कर दी जाती हैं। तो यहां पर उनका आर्गुमेंट यही था कि ये जो सेम सेक्स कम्युनिटी है, बाकी की जो कम्युनिटी है उनको इक्वालिटी राइट्स मिलना चाहिए। जैसे हेट्रोसेक्सुअल्स को, जो मैंने आपको बताया ना, मेल और फीमेल आज के डेट में जो एक जो जो कपल मैरी करते हैं, जो शादी करते हैं, उनको जो सरकार राइट्स देती है वो सारे राइट्स इनको भी मिलनी चाहिए ताकि ये लोग भी डिग्निफाइड तरीके से अपने जीवन को व्यतीत कर सकें। इसके अलावा यहां पर यह भी बोला गया था पिटिशनर्स के द्वारा कि जो स्पेशल मैरिज एक्ट है उसके अंदर भी Same Sex Marriage को legal रिकॉग्निशन मिलना चाहिए। देखो थोड़ा सा मैं आपको बता दूं स्पेशल मैरिज एक्ट क्या है। अगर आपको एग्जांपल दूं तो कुछ समय पहले आपको याद होगा स्वरा भास्कर, आपने सुना होगा, जो एक्टर हैं, उन्होंने एक शादी की थी। तो बेसिकली स्वरा भास्कर तो हिंदू धर्म से बिलोंग करती हैं, लेकिन उन्होंने शादी किया था मुस्लिम धर्म के किसी व्यक्ति से, राइट। तो यहां पर जो बेसिकली उन्होंने शादी की थी वहां पर आपको अलग अलग रिलीजन देखने को मिल रहा है। लेकिन अगर मान लो आप हिंदू सभ्यता के हिसाब से अगर आप शादी करोगे तो वहां पर दोनों लोग हिंदू होने चाहिए, तो कन्वर्ट करना पड़ता है। वैसे ही इस्लाम के अंदर अगर आप शादी करोगे तो वहां पर दोनों मुस्लिम्स होने चाहिए, तो पहले आपको कन्वर्ट करना पड़ता है, तब आप उस धर्म के हिसाब से शादी कर सकते हो। लेकिन जो स्पेशल मैरिज एक्ट है हमारे देश के अंदर जो कानून है वो यहां पर यह कहता है कि बिना आप अपना रिलीजन चेंज किए भी शादी कर सकते हैं। तो ये बेसिकली लाया गया था उनको हक देने के लिए ताकि लोगों को अपना धर्म चेंज ना करना पड़े और फिर भी वो शादी कर सके। तो यहां पर पिटिशनर्स का यह कहना था कि ये जो स्पेशल मैरिज एक्ट है उसमें जो सिर्फ हेट्रोसेक्सुअल्स हैं उन्हीं को यहां पर legal राइट्स है, लेकिन जो Same Sex Marriage जो करते हैं उनको legal राइट्स नहीं है, इसलिए उनको भी legal राइट्स मिलना चाहिए। तो ये सारी चीजें पेटिशनर्स की तरफ से कही गई थी। अब इसको लेकर Supreme Court ने गवर्नमेंट का भी स्टैंड सुना कि गवर्नमेंट क्या चाहती है, गवर्नमेंट का क्या सोचना है। तो गवर्नमेंट की तरफ से अगर आप देखोगे ना, सबसे पहले दिन solicitor general of India Tushar Mehta, उन्होंने सबसे पहला तो सवाल यह खड़ा कर दिया कि ये जो पूरा आर्ग्यूमेंट है Same Sex Marriage का जो मुद्दा है वो पार्लियामेंट के ऊपर छोड़ देना चाहिए, मतलब कि Supreme Court का इसमें कोई दखल नहीं होना चाहिए। उनका यह कहना था कि हमारे देश में अगर आप देखोगे तो अगर हम मैरिज इक्वालिटी लेकर आते हैं, मतलब Same Sex Marriage को अगर रिकॉग्नाइज करते हैं, तो इससे बाकी के लगभग 160 ऐसे लॉज हैं जो इंपैक्ट हो जाएंगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मैं पेंशन की बात करूं, अगर हम इंश्योरेंस की बात करें, बहुत सी ऐसी चीजें हैं जिसमें मैरिड कपल को बेनिफिट्स मिलता है। तो अगर ये स्पेशल मैरिज एक्ट अगर मान लो ये ये अगर Same Sex Marriage लाया जाता है तो इससे बहुत सारे जो कानून है वो भी इंपैक्ट होते हैं। तो यहां पर सरकार तो सबसे पहले ये कह रही थी Supreme Court को कि देखिए आपको इसके अंदर दखल नहीं देना चाहिए, ये सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंट के अंदर छोड़ देना चाहिए, क्योंकि कानून बनाना पार्लियामेंट के अंदर में आता है। सेपरेशन जो होता है आपने सुना होगा, जो पॉलिटी के अंदर आप पढ़ते हो। तो बेसिकली मैं आपको कहूं तो गवर्नमेंट की तरफ से जो नरेंद्र मोदी जी की सरकार है, सेंट्रल गवर्नमेंट है, उन्होंने यहां पर Same Sex Marriage के खिलाफ यहां पर स्टैंड लिया था। उन्होंने कहा कि जो मैरिज है वो सिर्फ और सिर्फ एक बायोलॉजिकल मैन और बायोलॉजिकल वुमेन के बीच में ही हो सकता है। यहां पर Same Sex Marriage को हमारा समाज रिकॉग्नाइज नहीं करता है। लेकिन इसके साथ साथ सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक और चीज कही। सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा कि जो Same Sex Marriage के जो लोग हैं, जो सेम सेक्स कपल्स हैं, जो एलजीबीटीक्यू कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, उनका ख्याल रखते हुए, उनके कंसर्न्स को ध्यान रखते हुए यहां पर कैबिनेट सेक्रेटरी के अंदर में एक यहां पर कमेटी बनाई जाएगी और वो पैनल जो है, वो कमेटी जो है, वो सारी चीजों को देखेगी और तब यहां पर उसको सुझाव देगी। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से यह कहा था। फिर इसके साथ साथ अगर आपके मन में क्वेश्चन आ रहा है कि चलो सेंट्रल गवर्नमेंट ने यह कहा, बाकी के राज्यों का क्या, क्या बाकी के स्टेट गवर्नमेंट भी सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ हैं? तो देखो यहां पर मैं आपको बता दूं कि राजस्थान, आसाम, आंध्र प्रदेश, उन्होंने भी Same Sex Marriage को अपोज किया है, वो नहीं चाहते हो। और साथ ही साथ अगर हम बात करें सिक्किम, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश और मणिपुर की, उन्होंने सेंट्रल गवर्नमेंट से और टाइम मांगा था और बाकी के राज्यों का पता नहीं, मतलब कि उनका कोई ऐसा ओपिनियन नहीं था। तो अगर आप राज्यों के बेसिस पर भी देखोगे तो ज्यादातर जो राज्य हैं वो यही कह रहे थे कि हम सेक्स, Same Sex Marriage को अलाउ हमें नहीं करना चाहिए अभी हमारे समाज के अंदर। फिर इसके अलावा यहां पर मैं आपको और चीज बताने से पहले एक लास्ट एक चीज बता दूं कि Same Sex Marriage कितने देशों में अलाउड है। देखो यहां पर जो ह्यूमन राइट्स कैंपेन है, यूएस बेस्ड जो एडवोकेसी ग्रुप है, उनका कहना है कि पूरे दुनिया के अंदर 32 कंट्रीज ऐसे हैं जो Same Sex Marriage को रिकॉग्नाइज करते हैं, जिसमें United States, Canada, Australia, Argentina, South Africa, Taiwan भी शामिल है। वैसे मैं आपको बता दूं 2019 में ताइवान पहला एशिया का देश बना था जिसने Same Sex Marriage को रिकॉग्नाइज किया था। लेकिन ये जो Same Sex Marriage है ना, ये एक्चुअली ताइवान के अंदर वहां की जो कोर्ट है उन्होंने 2017 में इसको बोला था, तब जाकर ताइवान ने इसको पार्लियामेंट के थ्रू लेकर अलाउ किया। ज्यादातर अगर आप देखोगे, अगर आप पूरे दुनिया में, तो बेसिकली जो वहां की पार्लियामेंट होती है, उस देश की पार्लियामेंट होती है, उन्होंने कानून लाकर इसको अलाउ किया है। सिर्फ 10 ऐसे देश हैं जिसमें कोर्ट के माध्यम से सेक्स, Same Sex Marriage को अलाउ किया गया है। तो ये अभी के लिए चीज है। वैसे एक और चीज बहुत इंटरेस्टिंग जो आपको पता होना चाहिए डेफिनेटली, वो ये है कि 2018 में Supreme Court ने यहां पर डीक्रिमिनलाइज कर दिया था Same Sex Marriage को। एक्चुअली क्या था कि हमारा जो आईपीसी है उसके अंदर सेवन, सेक्शन 377 है, उसके तहत Same Sex Marriage एक क्रिमिनल ऑफेंस हुआ करता था। लेकिन Supreme Court ने इसका संज्ञान लेते हुए फाइनली दिल्ली हाई कोर्ट के जजमेंट को पलटा और 2018 में यह कहा कि नहीं, Same Sex Marriage को हम क्रिमिनलाइज नहीं कर सकते। भले ही हम ये, ये कह सकते हैं कि उसको राइट है नहीं है, सरकार की तरफ से कोई legal बेसिस पर राइट मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए, वो सब एक अलग आर्गुमेंट है, लेकिन कम से कम उनको क्रिमिनलाइज तो नहीं किया जाना चाहिए। ये नहीं कहना चाहिए कि आप same sex marriage, same sex couple हो इसलिए आप एक क्रिमिनल हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये एक बड़ा अच्छा काम किया था वैसे मैं कहूं तो Supreme Court ने 2018 में, और इससे एक बड़ी जीत हुई थी एल कम्युनिटी के लिए। अब मैं आता हूं कि आज क्या हुआ है। बेसिकली आज मैंने आपको बताया पांच जजों की ये बेंच थी। अब पांच जजों की बेंच में बेसिकली आप देखोगे तो चार अलग अलग जजमेंट दिए गए हैं। जी हां, यहां पर chief justice of India D Y Chandrachud का कुछ कहना था, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। फिर justice Kaul, justice Bhat, justice Narasimha, इनका अलग अलग बयान आया है। और लास्ट में जो जस्टिस कोहली हैं वो बेसिकली जस्टिस भट्ट और जस्टिस नरसिम्हा से एग्री की हैं। तो इसीलिए क्या हुआ है कि एक तरफ यहां पर माइनॉरिटी जजमेंट है, that is chief justice of India D Y Chandrachud और जस्टिस कौल, इन दोनों का अपना जजमेंट है। और यहां पर जो जस्टिस भट्ट हैं और जस्टिस नरसिम्हा और जस्टिस कोहली, इनका अपना एक साथ जजमेंट है। तो इसी की वजह से यहां पर जो भट्ट, नरसिम्हा और कोहली जी हैं उनका मेजॉरिटी जजमेंट आया है और इसी की वजह से यहां पर Same Sex Marriage को रिकॉग्नाइज नहीं किया गया है। अब सबसे पहले यहां पर देखते हैं कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने क्या कहा। इनफैक्ट यहां पर मैं आपको बता दूं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने काफी सारी चीजें सेम सेक्स कपल के पक्ष में कही हैं। कैसे क्या, जैसे कि सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, यहां पर यह बोला गया है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के द्वारा कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट का स्टैंड है ना कि Same Sex Marriage सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंट इसको देख सकता है, इसको चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने नकार दिया है। उन्होंने कहा है कि जरूरी नहीं है, यहां पर पार्लियामेंट के साथ साथ Supreme Court भी इसके अंदर दखल दे सकता है। फिर इसके अलावा यहां पर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का यह भी ओपिनियन था कि queerness is neither urban nor elite. जैसे कि एलजीबीटीक्यू के अंदर जो क्वेयर वाले जो जो लोग होते हैं, कैटेगरी के लोग होते हैं, यहां पर काफी ज्यादा ये कहा जाता है, सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से कहना था, कई सारे जो डिफेंड कर रहे थे उनका ये कहना था कि देखिए ये आजकल नया कॉन्सेप्ट आ गया है एलजीबीटीक्यू और ये सारी चीजें अर्बन है और एलिटिस्ट, ये ये सारे आर्गुमेंट है। लेकिन सीजीआई का कहना था कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा अगर आप कहते हो तो आपका ओपिनियन गलत है। फिर इसके अलावा यहां पर जो chief justice of India Chandrachud ji हैं, उन्होंने एक और बात कही। उन्होंने कहा कि मैरिज, यहां पर मैरिज को स्टैग्नेंट कहना और कहना कि it is unchanging institution, यह भी गलत होगा। कहने का मतलब यह है कि यहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट यह कह रही थी कि मैरिज तो सिर्फ एक बायोलॉजिकल मैन और फीमेल के बीच में हो सकता है, तो ऐसा नहीं, यहां पर यह भी चेंज हो सकती हैं चीजें समाज के आधार पर, धीरे धीरे जैसे सोसाइटी प्रोग्रेस करती है उसके आधार पर यह सारी जो मैरिज का कॉन्सेप्ट है यह भी चेंज हो सकता है। तो यह कहना कि यह कभी चेंज ही नहीं हो सकता, यह बात गलत है। लेकिन यहां पर ultimately chief justice of India का यह कहना था कि हम स्पेशल मैरिज एक्ट को स्ट्रक डाउन नहीं कर सकते। मैंने आपको बताया था ना स्पेशल मैरिज एक्ट क्या है, उसके अंदर यहां पर जो मेल और फीमेल है उन्हीं के जो शादी होती है उन्हीं को यहां पर रिकॉग्निशन दिया हुआ है। लेकिन जो पिटिशनर थे उनका कहना था कि इसे हमें हटा देना चाहिए और यहां पर जो सेम सेक्स कपल है उनके मैरिज को भी अलाउ करना चाहिए। लेकिन Supreme Court की तरफ से यह बोला गया, सीजेआई की तरफ से यह बोला गया कि चलो ये जो मामला है स्पेशल मैरिज एक्ट का, ये हम पार्लियामेंट पे छोड़ देते हैं, क्योंकि स्पेशल मैरिज एक्ट में बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो बेनिफिट्स हैं वो कपल्स को दी जाती हैं, अगर हम उसके साथ छेड़छाड़ करेंगे तो उनके साथ नाइंसाफी होगी। ओवरऑल अगर आप देखोगे तो सीजेआई ने बहुत सारी चीजें फेवर में कही हैं, जैसे क्यूअर कम्युनिटी को लेकर कहा है कि उनको डिस्क्रिमिनेट नहीं करना चाहिए समाज के अंदर, सरकार को इंश्योर करना चाहिए कि गुड्स एंड सर्विसेज वो क्यूअर कम्युनिटी को मिल सके। फिर इसके अलावा यहाँ पर जो, जो पब्लिक है उनको सेंसिटाइज करना चाहिए। मतलब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का ये कहना था कि गवर्नमेंट को यहाँ पर अलग अलग प्रोग्राम्स लाना चाहिए और नॉलेज देना चाहिए समाज के अंदर, ताकि क्यूअर राइट्स को यहाँ पर हक मिल सके। फिर इसके अलावा ये भी बोला गया है कि हॉटलाइन जो है वो यहाँ पर स्टार्ट करनी चाहिए क्यूअर कम्युनिटी के लिए, ताकि उनको कोई भी मदद मिलना हो तो वो मिल सके। इसके अलावा जो सेफ हाउस होता है, गरी, गरिमा गृह, ठीक है, क्वेयर कपल्स के लिए, वो भी सरकार को स्टार्ट करना चाहिए। और साथ ही साथ पुलिस को भी यहां पर गाइडलाइंस दिया गया कि आप क्वेयर कपल को हैरस मत करें। अक्सर ये बात कई बार सुनने को आती है कि जो एलजीबीटी कम्युनिटी के जो लोग होते हैं उनको पुलिस काफी ज्यादा प्रताड़ना करती है, उनको परेशान करती है, तो उस पुलिस को ऐसा नहीं करना चाहिए, उनके लिए भी गाइडलाइंस जारी किया गया। लेकिन आपको एक चीज समझना है, ये सारे बयान कौन दिया है? ये दिया गया है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के द्वारा। और मैंने आपको पहले ही बताया चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का जो जजमेंट था वो माइनॉरिटी जजमेंट था, और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का एक तरह से यहां पर जो फेवर है वो जस्टिस कॉल कर रहे थे, लेकिन बाकी के जो तीन जज हैं उनका थोड़ा डिफरेंट ओपिनियन था, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। फिर इसके अलावा चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया एक और चीज कह रहे थे कि जो कारा है, that is central adoption resource authority, basically क्या है, हमारे देश की एजेंसी है, ये गवर्नमेंट एजेंसी है जो कि union ministry of women and child development के अंदर आती है। तो वो लोगों ने वो वो लोग क्या करते हैं कि हमारे देश में जो बच्चों को अडॉप्ट किया जाता है उसको उससे रिलेटेड गाइडलाइंस इनके द्वारा बनाया जाता है। तो बेसिकली उनका ये कहना था, कारा का ये कहना था गाइडलाइंस में कि जो अनमैरिड कपल है, जो एलजीबीटीक्यू कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं कपल, उनको चिल्ड्रन अडॉप्ट नहीं करने देना चाहिए। लेकिन सीजीआई का कहना था कि नहीं, ये बात गलत होगी, अनमैरिड कपल हो गए, बाकी के जो अलग अलग कम्युनिटी के लोग हैं उनको भी बच्चे अडॉप्ट करने का हक मिलना चाहिए। लेकिन अगेन मैं वही चीज कहूंगा कि सीजीआई का ये जो फैसला था वो माइनॉरिटी जजमेंट में था। लेकिन हाँ, एक और चीज हुआ है कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने यह कहा है लास्ट में कि यहां पर जो सेंट्रल गवर्नमेंट एक कमेटी बनाना चाहती थी वो बनाने देना चाहिए, कि सेंट्रल गवर्नमेंट एक कमेटी बनाए और फाइनली उससे रिलेटेड जो सजेशन सामने आएंगे उसको इंप्लीमेंट करने की कोशिश करें। और जो जैसा कि मैं आपको यह भी कह रहा था कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का जो जजमेंट है वो जस्टिस कौल ने भी उसी चीज को कहा है, उसी चीज को फेवर किया है, और साथ ही साथ ये कहा है कि सिविल यूनियन का राइट्स मिलना चाहिए। देखो एक और चीज है यहां पर आपको बता दूं, सिविल यूनियन देखो क्या होता है ना कि एक तो हुआ कि मैरिज मैरिज रिकॉग्नाइज्ड है कि नहीं है। जैसे कि मान लो अगर मैं कहता हूं कि भारत में same sex marriage recognise नहीं है, मतलब कि वो अगर मैरिड हैं, अगर same sex same sex couple अगर आपस में शादी करते हैं तो legal तौर पर उनको सरकार की तरफ से रिकॉग्निशन नहीं मिलता है, ठीक है। लेकिन कई देशों में ऐसा है कि अगर मान लो वहां पर same sex marriage legal नहीं है, लेकिन कई बार सिविल यूनियन legal किया जाता है। सिविल यूनियन क्या होता है कि उनको हक मिलना, जो legal राइट्स हैं वो यहां पर मिलना, ठीक है। तो सरकार अगर मान लो कोई स्कीम लेकर आ रही है जो मैरिड कपल के लिए लागू होती है, तो वो स्कीम बेसिकली जो एलजीबीटी कम्युनिटी वाले लोग हैं उनको भी वो legal राइट्स मिले, उसी को हम एक तरह से सिविल यूनियन कहते हैं। ये कॉन्सेप्ट बेसिकली अमेरिका से आया था, खैर मैं उसमें डीप में नहीं जाऊंगा, लेकिन आप सिंपल तौर पर यह समझिए कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और जस्टिस कौल, उनका यह कहना था कि सिविल यूनियन तो यहां पर मिलना चाहिए, मतलब कि जो सेम सेक्स कपल है या फिर हम कह सकते हैं नॉन हेट्रोसेक्सुअल, हेट्रोसेक्सुअल मैंने आपको पहले ही बता दिया, तो बाकी के जितने नॉन हेट्रोसेक्सुअल कपल हैं उनको सिविल यूनियन मिलना चाहिए, उनको लीगल राइट्स मिलना चाहिए। लेकिन यहां पर यह माइनॉरिटी में है, जैसा कि मैं आपको बोला। अब मैं आता हूं जो मेजॉरिटी वाला जजमेंट है, जहां पर जस्टिस भट्ट है। जस्टिस भट्ट बेसिकली ये साफ-साफ कह रहे थे, उनका ओपिनियन ये था कि ये जितनी भी चीजें हैं ना नॉन हेट्रोसेक्सुअल कम्युनिटी से रिलेटेड, वो सारी चीजें मैरिज से रिलेटेड, Same Sex Marriage, ये सब हमें पार्लियामेंट के ऊपर छोड़ देना चाहिए। जस्टिस भट्ट का ये कहना था, वो एक तरह से सीजीआई का जो व्यू था उससे डिफरेंट व्यू उनका था, उन वो सीजीआई के व्यू से एग्री नहीं करते थे। और उनका ये कहना था बेसिकली कि जितनी भी चीजें हैं वो Supreme Court को ना देखकर ये सिंपली पार्लियामेंट के ऊपर छोड़ना चाहिए, क्योंकि अल्टीमेटली क्या होता है कि जो भी राइट्स देना है, आज तक जितनी भी चीजें हुई हैं, जो भी राइट्स दिए गए हैं, अल्टीमेटली वो पार्लियामेंट के लॉ के थ्रू दिया गया है। तो Supreme Court अगर इसके अंदर दखल देता है तो वो कहीं ना कहीं सही नहीं है। और साथ ही साथ जस्टिस भट्ट ने यह भी कहा, अगेन देखो एक बात सभी ने मानी है, वो ये है कि सेंट्रल गवर्नमेंट, सेंटर गवर्नमेंट के द्वारा एक हाई पावर्ड कमेटी बनानी चाहिए और वो कमेटी फाइनली डिसाइड करेगी कि क्या करना है आगे। और इसी के साथ साथ जो नरसिम्हा है, जस्टिस नरसिम्हा, उन्होंने भी जस्टिस कौल की ही बात, जस्टिस भट्ट की बात को दोहराया और कहा कि हाँ, जो राइट टू मैरी है वो एक स्टैट्यूटरी राइट है, मतलब जब पार्लियामेंट कानून बनाएगा तभी उनको ये राइट मिल सकता है। ये हम ये नहीं कह सकते वो फंडामेंटल राइट है या फिर कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। तो जस्टिस नरसिम्हा भी यही बात कह रहे थे। और अल्टीमेटली जो जस्टिस हिमा कोहली हैं, उन्होंने अपना एक कोई सेपरेट जजमेंट नहीं दिया है। उन्होंने बेसिकली रविंद्र भट्ट, जो जस्टिस रविंद्र भट्ट हैं और जस्टिस नरसिम्हा हैं, उन्हीं के, अ, जो, जो जजमेंट है उन्हीं का एक तरह से वो साथ गए हैं। ठीक है, तो यहां पर फाइनल कंक्लूजन क्या निकलता है लास्ट में मैं आपको बता देता हूं, इससे आपको सब कुछ चीजें क्लियर हो जाएंगी और एक समरी आपको समझ में आ जाएगा। देखो, सभी के सभी पांच जजों ने यह बात कही है कि मैरिज, जो मैरिज होता है वो फंडामेंटल राइट नहीं है। कोई ये नहीं कह सकता, जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर म-, मैं कहूं कि, अ, कोई कह दे कि राइट टू ट्रैवल है मुझे, तो राइट टू ट्रैवल है मतलब कोई ये थोड़ी कह सकता है कल के डेट में कि मेरे गांव से ये वाला जो सड़क है वो वहां तक मुझे चाहिए, तो क्या सरकार वहां से वहां तक वो सड़क, सड़क बनाने लगी। तो वैसा ही चीज है यहां पर कि सभी पांचों जजेस ने कहा है कि ये कोई फंडामेंटल राइट आप नहीं कह सकते मैरिज को। लेकिन यहां पर जो दो जज हैं, जैसे कि ये मैं आपको कह रहा था जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ और जस्टिस संजय किशन, किशन कौल, ये दोनों जज बेसिकली इसको लीगल राइट देना चाहते थे, Same Sex Marriage के तौर पर लीगल राइट देना चाहते थे, लेकिन रविंद्र भट्ट और हिमा कोहली ने नकार दिया। रविंद्र भट्ट, हिमा कोहली और पीएस नरसिम्हा ने इसको अलाउ नहीं किया। इसीलिए ये जजमेंट एक तरह से टू थर्ड इस तरह से स्प्लिट डिसीजंस आपको देखने को मिलेंगे। और एंड ऑल्सो नो कॉन्स्टिट्यूशनल और fundamental rights to civil, civil union भी मैंने आपको जो कॉन्सेप्ट बताया ना वो भी यहां पर नहीं दिया गया। क्यों? क्योंकि अगेन डीवाई चंद्रचूड़ और जस्टिस कौल तो चाहते थे कि सिविल यूनियन का जो, अ, इम्प्लीमेंटेशन है वो सेम सेक्स कपल के ऊपर हो, लेकिन बाकी के तीन जज उससे एग्री नहीं करते थे। और जहां तक अडॉप्ट करने की बात है तो अगेन यहां पर यह चीज ध्यान रखिएगा कि पहले जो दो जज हैं कौल और चंद्रचूड़ जी, उन्होंने यहां पर अडॉप्शन के फेवर में फैसला लिया कि यहां पर जो सेम सेक्स कपल है उनको अडॉप्शन का हक मिलना चाहिए, लेकिन बाकी के तीन जज उससे एग्री नहीं किए। तो ये है पूरा ultimate summary and I hope कि इस वीडियो के माध्यम से आपको ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट में सब कुछ समझ में आ गया होगा क्या हुआ है आज। जो भी इंपॉर्टेंट और अपडेट होगा वो मैं आपके लिए लेकर आऊंगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो कि विच मंथ, कौन सा मंथ LGBTQ pride month के तौर पर रिकॉग्नाइज किया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है पूरे दुनिया में? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डाला करता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, यूपीएससी की अगर आप तैयारी कर रहे हो, कोई भी बैच लेना चाहते हो, just use the code Ankit live to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।